हेलो दोस्तों आईए ग्यान बढ़ाएं देख रहे हैं आप मैं रवी कुमार रोज की तरह आपके सामने एक नई वीडियो में फिर से आज जिरूँ तो दोस्तों जैसा मैं थमनेल में डाला है कि मैंने केबल 292 रुपे 292 रुपे इन्वेस्ट किये हुए हैं और इस 292 का रिटन आपको मिल जाएगा केबल 292 रुपे से तो यह सुनने में जितना आपको कंफ्यूज कर रहा है रियल में यह उतना ही सच है तो अब बात आती है कैसे मैंने यह किया और क्या कर रहा हूं मैं तो देखिए मैं आपको ताना चाहूंगा है मैंने एक स्कीम में 292 रु जोजना जिसमें आप अपना एक अमाउंट मंतली क्वार्टाइली या फिर यह लगा सकते हैं तो मैंने 292 रुपे केबल 292 रुपे हर महीने के लिए लगाए हैं और इस 292 रुपे का मुझे साड़े आठ लाग रुपे का टन मिलेगा अब यह साड़े आठ लाग का रिटन है यह मुझे पैंसन स्कीम के फॉर्म में मिलेगा यह एक पैंसन स्कीम है इसमें मुझे हर महीने का पांच जार रुपे मिलेगा अब हर महीने का जो पांच जार रुपे है यह कब मिलेगा यह सबसे बड़ा कोश्चन आता है तो देखिए साट वर्स की आयू के बाद आपके लिए जो प्लान है भारत सरकार का अटल पैंसन यूजदा बहुत ही जवजज़ प्लान है जैसा मैंने अखता है मैं केबल 292 रुपे लगा रहा हूं और पांच जार रुपे की अगर आपको पैंसन मिल लई है तो क्या प्रॉब्लम है और इस जो पैंसन का टोटल अमा की बर्स के बाद यदी म्रत्यू हो जाती है डेथ हो जाती है तो क्या आपको केबल कुछी साल पैंसन मिलेगी तो मैं आपको चाहूंगा इस प्लान में जो मैच्वर्टी वैलू है वह सारे आठ लाग रुपे सारे आठ लाग रुपे में से जितना पैसा आपको पैंसन के में दे दिया जाएगा वो तो आपको मिलेगा है और उसके बार कर जो अमाउंट होगा फूर इसके नाम क्या है दिया दाएगा तो पर आपकी आपकी cardio रही में से वो अमाउंट नॉमनी को दे दिया जाएगा जिसको भी आपने नॉमनी बनाएगा उसको पूरा मॉंट दे दिया जाएगा तो यह तो था प्लान जिसमें केवल आप 200 मांवी रुप जैसे मैंने इन्वेस्ट किया और इसके तुरू मैं पांच हजार का हर महीने ले तो आप इस प्लान को ले सकते हैं अब कुछ लोगों के मन में आ रहा हुआ सर 18 वर्स से ज्यादा के लिए कि मैक्सम मेज किया है तो देखें मैक्सम मेज की 40 वर्स यदि आपकी आयू 40 वर्स से ज्यादा है तो आप इस प्लान को अपने लिए ले सकते हैं अब इस प्लान मे पूछते हैं कि सर आपने पैसे करते हो किसे आप अपने पैसे को बढ़ा रही हो तो इस लिए मैं बना रहा हूं रहा हुँ जिससे कि वह लोग बावार मुझे से कुमस्या कोशन ना बूचेए यह वह कुशन में नोट कह लिए हैं जैसे फर्श कोश्चन था कि उम्र कितनी होनी चाहिए इस प्लान को लेने के लिए तो इसके लिए उम्र 18 से 40 के बीच में चाहिए अब माली जी अब आप प्लान लेना चाहते हो आपने मन बना लिया तो इसके लिए कौन कौन से डाक्यूमेंट सब्सक्राइब आपके पास होना यह यह इंदि आपके पर सब्सक्राइब सकति हैं तो में उपन कर सकते हैं और कुछ ौर कोइशने जो कई लोग पूछते हैं जैसे पूछते कि पैंशन का अमाउंट कितना कितना ले सकते हैं क्या 5000 ही मिलेगा क्या कम ज्यादा नहीं मिल सकता है तो देखें यह डिपेंड करता है आपके इंवेस्टमेंट के उपर जैसे मैंने 292 रुपे इंवेस्ट किये और इसमें मुझे पांच र रुपे देना होगा तो यह चीज मैं आपको बताऊंगा भी लास्ट में तो आप इस वीडियो को पूरा इंडिय तक देखें जिससे आप सभी चीजों को डिटेल में समझ पाएं तो इसके पैंशन अमांट है वह आपकी 1000 2000 3000 4000 5000 तक की है इसमें आप अपने में आप लेना चाहते हैं तो आप उसके अकॉर्डिंग इंवेस्ट कीजिए तो इसके लिए मैं भी आपको एंडिंग बता दूंगा तो चलिए कुछ कोशन और पहले देख लिए तो आपको लास्ट में बताते हैं तो नेक्स कुश्चन आता है कि इसमें जो पैंशन हो कब स्टाट होगि तो देखे के पेंशन आप कि स्टाट होगी साट वर्स की dot YA5 के आपकी जब होबर साट साल की हो जाए तो आपके अकाउंट में अटाप्समें ली पैंशन आती रहेगी जिस अकांट से आपने सकी स्टाट किया होगा अब कुछ और चीत दिख लेते हैं तो के पहले रखा है तो तो उनको तो government 1000 i6 शार अपी परसेन पेला प्रीमियम्ट या फिर मैकशन एकny किया आप से इस स्कीम को बट अभी भी आप ले सकते हैं कि यह स्कीम कांटीनु है लेकिन आपका डिसकाउंट के फॉर्म में दिया रही तो वह चीज आपको अब नहीं मिलेगी तो यह तो थे कुछ फैसलिं दे जाएगी यह इसको नौन को कई आपको कुछ हो जाता है जैसे आपको कुछ होने के बाद आपकी वाइब कर पेंशनि जाती आपकी को कुछ हो जाने के बाद आपका जो पुंत्र होगा जया और पी पुत्री और आपको जिसने इंद्द Гос ऩ k आपके नौमनी को तो अब नेक्स आती है कि सर अगर मान लिजे दस पंदार सालों के बाद अगर हम अपने को निकालना चाहते हैं तो क्या निकलना पॉसिबल है तो मैं आपको तना चाहूंगा इस स्कीम की सिर्फ एक खास बात यह है कि इसमें प्री मैच्वर एक्जिट लेन अलाओ नहीं है मतलब इस स्कीम को अगर आपने लिया है तो आपको चलाना ही पड़ेगा इसमें प्री मैच्वर एक्जिट लेना अलाओ ही नहीं है प्री मैच्वर एक्जिट लेना के लिए केबल अलाओ तब है जब आपकी डेर्थ हो जाती है तो देखिए आप इस स्कीम से डेविट होता है और अगर आप बंद कर देंगे तो आपका पैसा है वो फशने के पूरा-पूरा चांसे स्राइगा क्योंकि इस की में साफ-साफ दिया गया है कि प्री मेच्चुर एकजिट करना अलाउ नहीं है तो जब अलाउ नहीं है तो उसकाम को आप नहीं कर सकते हैं अब need back minute मैंने आपको Th anche कि किस आउग्यों को लिए लगवख कितनी प्रीमियम आपको देना होगा तो देखिये मैं आपको को मनतली के बिर सब्सक्राइव यदि आपको अठारा साल है तो आपको हो तुर्टी के डेना होगा एक हजार रुपे की pension start करने के लिए और इसकी जो maturity value होगी वो होगी 1.7 लाग रुपे तो देखिए आप बताइए क्या आप 18 साल के नहीं हो क्या आप मातर 42 रुपे इंवेस्ट नहीं कर सकते हो आप खुछ सोच के देखिए 42 रुपे महिना क्या इससे सस्ता और government आपके लिए कौंसर प्लान लेकि आएगी सोच के देखिए तो अगर आपकी 18 साल है तो आप 42 रुपे दे कर 1000 रुपे की pension क्या start कर सकते हैं और इसका जो maturity विर जब मैंने आप होता है वो था 1.7 लाग रुपे अब मान लिजी आपकी एज है 40 साल मान लिजी आपकी 19 साल नहीं है अगर आपकी 40 साल एज है और आप इस प्लान को एक्टिवेट करते है 1000 रुपे की pension के लिए तो आपको केबल 291 291 रुपे जमा करना होगा और इसकी भी जो maturity value होगी बन पॉइंट सेविन लाख रुपी अब मान लिए कुछ लोग करेंगे सर हमको एक जागी दो जार पर इसन चाहिए आने वाले समय में क्योंकि आने वाले समय में जब साथ साल की उम्र आपकी हो जाएगी तो समय पैसे की वेल्यू क्या ओटमेटिक सीवात है कि थोड़ा रिडियूस हो जाती है तो 2000 रुपे चाहिए तो फिर क्या क्या करें तो दिकिए अगर आपकी उम्र 18 साल है और दो जार रुपे की पैंसन लेना चाहते हैं तो आपको के 584 रुपे हर महीने देना होगा और यह रुपे आपकी सेवें अकाउंट से डेविट होता रहेगा निकलता रहेगा वह इसके लिए टोटल वैल्यू है मैचॉर्ट वैल्यू है आपका 3.4 लाख रुपीज अगर मान लीजी आप 20 पैंसन लेना चाहते हैं और आपकी उम्रह 40 वर्स तो आपको केवल 582 रुपीज 582 रुपीज लगाना होगा हर महीने और इसमें आपको 2,000 रुपे की पैंसन 60 वर्स के आई उपर मिलने लगेगी और इसके लिए जो मैचॉर्टी वैल्यू है वो 3.4 लाक रुपे है अब अगर आप 3000 रुपे की पैंसन लेना चाहते हैं तो 3000 रुपे की पैंसन लेने वाले के लिए अठारार साल अगर आपकी उम्र है तो आपको 126 रुपे हर महीने देना होगा और अगर आपको 40 साल है तो आपको 830 रुपे केबल देना होगा हर महीने और आपकी 60 वरसी आयू के बाद 3000 रुपे की पैंसन आपको मिलना स्टाट हो जाएगा और जिसकी maturity value है वो है आपकी 5.1 lakh रुपीज यदि आप 4000 रुपे की पैंसन लेना चाहते हैं तो 4000 रुपे की पैंसन के लिए मैं बोताना चाहूंगा अगर आपको 18 साल है तो आपको 168 रुपे देना होगा और अगर आपकी उम्र 40 साल है तो आपको केबल 1164 रुपे देना होगा और इसकी जो maturity value है वह है आपकी 6.8 lakh फिर इसके बाद यदि आप 5000 रुपे की महिना पैंसन लेना चाहते हो तो इसमें केबल आपको देना होगा 18 साल बालों को केबल 210 रुपे आपकी जो पेमियम की अमाउंट है पर मंत वह इनी रेंज की बीच में है कि जो मैंने आपको रेंज बताई और जो मैंने 5000 रुपे की स्कीम बला प्लान लिया वह लाश वाला लिया और जो मैंने भी आपको बताया तो मेरी जो एस ती उसके अकॉर्डिंग मुझे केबल 292 रुपे ही देने पड़े उस 292 रुपी के अकॉर्डिंग मैंने इन्वेस्ट किया तो इन फ्यूचर मेरे को साड़े 8 लाग रुपे का पका रिटन हो गया है और मेरी जो स्कीम है वो शार्ट वर्स की आयू के बार स्टार्ट हो जाएगी तो यह एक बहुत अच्छी प्लानिंग है फ्यूचर की क्योंकि देखे कमाते तो सब हैं अब कमाने के बाद अगर आप अपने पैसे को सही तरीकिये से बड़ा नहीं पाते हो तो फिर आपका पैसा आपके फ्यूचर में कैसे काम आएगा अगर आप पैसे से पैसा नहीं कमा पाते हो तो यह आपकी प्रॉब्लम है देखे इसके लिए हमने कई वीडियो डाले हुए हैं आप प्लेलिस्ट में जाईए देखिए पैसा से पैसा कमाएं बाली प्लेलिस्ट में आपको सारी वीडियो मिल जाएंगे कैसे पैसे से पैसा कमाएं हम बोक्स में प्रोवाइड कर देंगे लिंक उसमें भी आप देख लिए पैसे पैसा कैसे कमाई एक मैंने और इससे पहले पॉल्सी लिया था जिसका नाम था सिंगल प्रियूम एंडॉर्मेंट प्लान उसमें दस लाग रुपे का बैसरी डिटारिन है केबल छोटा सा इंवेस् सिंगा प्लान तो इस तरी की के जो वीडियो सें मनी उन्य इनिंग मनी तो हम अपने चैनल पर लाते रहते हैं और आप अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आपको संप्लि हमारे चैनल को करना होगा सबस्क्राइब हैं तो आप कमेंट वोक्स कमेंट करके हमें बताएं हम उनका बहुत जल्द आपको रिप्लाइग करेंगे तो चलिए आज की वीडियो के में साथ देकरते हैं और मिलते हैं आप से नेक्स वीडियों तब तक किर सुक्रिया